Hey viewers, welcome back to my channel SHRI DHARI KITCHEN की ओर से आप सभी को छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं आपके लिए छठ पूजा स्पेशल वीडियो लेके आई हूँ। आम की लकड़ी पर खरना का प्रसाद, छठ पूजा का प्रसाद, लडुआ और ठेकुआ आम की लकड़ी पर कैसे बनाते हैं, मैं कैसे आम की लकड़ी पर छठ का प्रसाद बनाती हूँ, खरना का प्रसाद बनाती हूँ, वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो खरना या छठ पूजा का प्रसाद बनाने के लिए इस तरह का चूल्हा जो है मार्केट में आपको बहुत ही आसानी तरीके से उपलब्ध हो जाएगा, आपको मिल जाएगी इस तरह का चूल्हा। तो चूल्हे को सबसे पहले अच्छी तरीके से धो लेंगे। धोने के बाद थोड़ा सा गंगा जल हम इसके ऊपर छिड़क के चूल्हे को शुद्ध कर लेंगे। उसके बाद आती है चूल्हा पूजन की बारी। तो मैं यहाँ चूल्हे का पूजन कर रही हूँ। चूल्हे पे मैंने पाँच बार सिंदूर से तिलक किया है। तिलक करने के बाद मैं यहाँ ले रही हूँ उपला, जिसे कि कंडा भी कहते हैं। तो उसका छोटा सा टुकड़ा लेंगे और उसके बाद यहाँ पे बत्ती लेंगे। तो बाती जो है मैंने यहाँ आरता क्या बनाया है। आप चाहें तो रुई की भी, कॉटन की भी आप बत्ती बना सकते हैं। उसके बाद इस बत्ती को जो है हम गाय के घी में मैं डिप कर रही हूँ। आप चाहें तो घी के जगह तेल का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जिस भी चीज़ का दीपक जलाते हो, तेल का या घी का, वो चीज़ आप यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद कंडे को जो है हम चूल्हे के बिल्कुल सेंटर में रखेंगे ताकि चारों ओर से हम और भी उपला जो है, कंडे जो है हमको मुझे लगाने होंगे ताकि हमारी जो आग है वो बहुत ही अच्छी तरह से प्रज्वलित हो। तो मैं यहाँ जो है आग को प्रज्वलित कर रही हूँ। अगर आपको आग जलाने में असुविधा हो रही हो तो आप यहाँ पे थोड़ा सा कपूर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कपूर से जो है आग बहुत ही अच्छी तरीके से प्रज्वलित हो जाती है। आग प्रज्वलित करने के बाद चारों ओर से और भी उपला हम चूल्हे में डालेंगे और बहुत ही सावधानी से डालेंगे। उसके बाद आम की लकड़ी के लिए मैंने यहाँ हवन समिधा के नाम से पूजा की दुकान से मैंने ये आम की लकड़ी खरीद के लाई हूँ। ये एक पैकेट एक किलो का है, तो मैं यहाँ दो तीन पैकेट मैं ख़रीद के ले आई हूँ। अगर आपके पास शुद्ध आम की लकड़ी, पेड़ से कटी हुई आम की लकड़ी अगर आपके पास उपलब्ध हो तो आप उस लकड़ी का इस्तेमाल ज़रूर करें। तो एक एक लकड़ी यहाँ हम निकालेंगे और बहुत ही सावधानी के साथ हम जो है लकड़ी को उपले के ऊपर रखेंगे। बिल्कुल हल्के हाथों से रखना है, नहीं तो ये जो हमारा जो उपला है ना वो नीचे की ओर जो है जो गिर जाता है लकड़ी के वजन से, इसलिए है जो थोड़ा-थोड़ा लकड़ी हम डालेंगे अब बहुत ही सावधानी से डालेंगे। तो उसके बाद प्रसाद बनाने के लिए मैंने यहाँ एक पतीला लिया है। पहले मैं चूल्हे के स्टैंड को ठीक कर देती हूँ।
तो चूल्हे के स्टैंड को मैंने ठीक कर दिया है। अब हम इसके ऊपर प्रसाद बनाने के लिए पतीला को रखेंगे। उसके बाद मैं इसमें पानी डाल रही हूँ प्रसाद बनाने के लिए। तो ये पानी मैंने पतीले में डाल दिया है। मैं जो है यहाँ पे चावल और गुड़ का आ, मैं प्रसाद बनाती हूँ। तो ये मैंने बासमती राइस लिया है और ये मैंने गुड़ लिया है। अब मैं जो है इसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल दूँगी और चार हंड्रेड ग्राम चावल को मैंने यहाँ दो पानी से अच्छे से धो लिया है। अब धोने के बाद जो है मैं चावल को पतीले में डाल रही हूँ और इस तरीके से जो है हम, मैं आम की लकड़ी पर खरना का प्रसाद मैं बना रही हूँ। देखिए हमारी जो आग जो है बहुत ही अच्छी तरीके से प्रज्वलित हो गई है। आप इस तरीके से खरना में आप जो भी प्रसाद बनाते हो, खीर पूरी का, चावल चने की दाल का, कई लोग जो है रोटी भी बनाते हैं। तो यहाँ पर आप खरना में जो भी प्रसाद भोग लगाते हो वो आप बहुत ही आराम से आम की लकड़ी पर खरना का प्रसाद बना सकते हो। तो आप देख सकते हैं ये सेवेंटी परसेंट हमारी चावल जो है पक गई है। अब मैं इसमें थोड़ा सा अंदाज से 25 से 30 ग्राम गुड़ मैं इसमें डाल के मैं अपना प्रसाद बना लूँगी और बीच बीच में जो है चूल्हे में आम की लकड़ी डालते रहेंगे ताकि जो आग जो है प्रज्वलित रहे। तो ये हमारा जो प्रसाद है वो बनके तैयार हो गया है। प्रसाद बन जाने के बाद पतीले को या आप जिस भी बर्तन में प्रसाद बना रहे हो उसे चूल्हे से नीचे उतार के रख लें, नहीं तो आपकी प्रसाद जल जाएगी। तो इसी तरीके से मैं ठेकुआ और लड़ुआ भी जो है बनाती हूँ प्रसाद में। तो आपसे मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये video chhat puja special video आप सभी को बहुत पसंद आई होगी। आप सभी से निवेदन है कि मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.